हेलो एवरीवन, आज मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, इसकी वजह से आप सिर्फ मेरी हेलो एवरीवन, आज मैं ट्रैवल कर रहा हूँ इसलिए मैं सिर्फ आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस कर रहा हूँ। आप सभी का स्वागत है आनंद का फंडा के आज के एपिसोड में। सबसे पहले हम नजर डालते हैं एफ I और डी I के मूवमेंट पे। आप यहाँ पे वापस से देखिएगा, आज फिर से एफ I S की 3200 करोड़ के आसपास की सेलिंग है। हम कह सकते हैं कि आज का दिन तो डी I S ने बचा लिया 4000 करोड़ की परचेस करते हुए, पर जब तक ये एफ I S की सेलिंग नहीं रुकेगी तब तक मार्केट में प्रेशर पूरी तरीके से नहीं हटेगा। साथ ही साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ, ऐसा नहीं होगा कि एफ I A cell कर रहा है 3200 करोड़ और अगले दिन 7000 करोड़ का परचेस कर लेगा या 5000 करोड़ का परचेस कर लेगा। ये धीरे धीरे शिफ्ट होगा। जब शिफ्ट होगा उस समय हमें स्पेशल फोकस रखना पड़ेगा कि कौन से सेक्टर्स में अच्छा उछाल देखने को मिल रहा है, कौन से सेक्टर्स के स्टॉक्स में हमें दिख रहा है कि यहाँ पे कुछ एक्यूमुलेशन चल रहा है, वो हमारे फोकस में आ जाएंगे। बट वो थोड़े समय बाद की बात है। अभी for the timing F I S का कैश मार्केट में सेलिंग प्रेशर नहीं रुक रहा है। फ्यूचर एंड ऑप्शंस में एफ I S की पोजीशन आज के दिन न्यूट्रल है। साथ ही साथ कल जिस हमने कंप्लीट चार्ट की बात करी थी, इस यही ग्राफ मैंने आपके सामने कल बनाया था और यही फ्लैट बेस का पैटर्न आपके सामने कल बनाया था, जिसका बॉटम का एरिया बन रहा था 16,850 के आसपास, 800 के आसपास। आज देखिए यही होता है स्विंग ट्रेडिंग। पहली बार यहाँ से बाउंस करा, दूसरी बार बाउंस किया, तीसरी बार तक बाउंस हमें मिलने की पूरी पूरी एक्सपेक्टेशंस होती है और आज भी मार्केट ने इसी लेवल से एग्जैक्टली बाउंस दिया है। अब देखिए तीन बार ये सेम लेवल पर सपोर्ट ले चुका है। नेक्स्ट टाइम अगर 16,800 के पास आएगा तो मैं एटलीस्ट इस बाउंस के लिए प्ले नहीं करूंगा, बिकॉज तीसरी बार ये सपोर्ट वीक हो जाएगा। आप बार बार गेट खोल रहे हो, कोशिश कर रहे हो, नहीं खोल पाए एक बार, दूसरी बार, बट तीसरी बार तक चांसेस बढ़ जाते हैं कि गेट खुल जाए और हम नीचे की साइड चले जाए। इसीलिए अगली बार ये 16,800 के सपोर्ट को मैं प्ले नहीं करूंगा। हमेशा एक सपोर्ट को मैक्सिमम मैं प्ले करता हूँ तीन बार। कल भी हमने इसी फ्लैट बेस के पैटर्न की बात करी थी कि लोअर रेंज में आए तो हम एक बार छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के बाइंग कर सकते हैं और वैसा ही कुछ हुआ। अभी जो बाउंस बैक आया है इसके लिए मेजर एरिया होने वाला है और हर्डल का एरिया होगा 17,250 से 300 की रेंज। ये थोड़ा सा कंजेशन एरिया रहेगा। वैसे ऊपर की साइड में कहीं पे भी बहुत ज़्यादा हैवी कॉल राइटिंग नहीं हो रखी, पर हाँ 17,000 पे बहुत ज़्यादा पुट राइटिंग हो रखी है। मतलब सिंपल सा है कि अगर 17,000 का लेवल कल या परसों वापस से ब्रेक होता है तो ये पुट राइटर्स ट्रैप हो जाएंगे। आज भी ये ट्रैप हुए थे, पर जैसे तैसे इन्होंने सस्टेन कर लिया लेवल और कुछ भी करके यहाँ पे बाउंस देखने को मिल गया। पर क्योंकि 17,000 पे हैवी पुट राइटिंग हो रखी है, दो दिन बाद है एक्सपायरी, अगर अगली बार 17,000 का लेवल टूटेगा, दोनों लॉजिक है, पुट राइटिंग का भी लॉजिक है और सेकेंडली जो हमारा सपोर्ट है ये भी वीक हो चुका होगा, दोनों लॉजिक से ये सपोर्ट अब वीक हो जाएगा। साथ ही साथ अगर हम डायरेक्टली Nifty का भी चार्ट देखें तो आज का तो कैंडल ठीक थी जो हमने क्लियरली बात भी कर ली। कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स की बात कर लेते हैं। टीसीएस के रिलेटेड सबसे ज़्यादा डाउट्स आ रहे हैं तो टीसीएस को ही कवर करते हैं सबसे पहले।
टीसीएस का ना सिंपल सा मैटर है, ये हमने मेंबर्स ओनली वीडियो में भी बात करी थी कि जैसे ही रिकॉर्ड डेट पास में आएगी और बाइंग करने की आखिरी डेट निकल जाएगी, टीसीएस स्पेशल प्रेशर में आएगा और एटलीस्ट 3550 तक जा सकता है। आपको हिम्मत रखनी पड़ेगी। अब देखिए, अगर आपने बाय बैक के लिए बाय किया है तो हमेशा ऑपरेटर या स्मार्ट प्लेयर एक बार चेक करेगा कि भाई आपने हिम्मत भी है, आपके कन्विक्शन पे कन्विक्शन भी है, या फिर आपने टाइम पास के लिए बाय कर लिया था। ये चीज़ टेस्ट होगी, हो सकता है थोड़ा सा टेस्टिंग टाइम लंबा चले जाए, आपको मेंटली प्रिपेयर रहना पड़ेगा अपने पर्पस के लिए, किसके लिए बाय किया वो ध्यान रखना पड़ेगा। साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स की बात कर लेते हैं। बजाज फाइनेंस, इसने आज परफेक्टली अपने 200 डे मूविंग एवरेज से बाउंस लिया है। 7200 के आसपास इसमें रेजिस्टेंस लेवल है। देखना इंपॉर्टेंट होगा कि क्या ये 7200 को रिक्लेम करता है। आज के वॉल्यूम्स ठीक थे, ओके ओके थे, पर क्या ये रिक्लेम करता है या फिर यहाँ से रेजिस्टेंस फेस करके वापस से अपने 200 डे मूविंग एवरेज को मूव करने आता है। ये स्टॉक एक ऐसा हो सकता है जो आपको मार्केट के डायरेक्शन में पता करने में थोड़ी सी हेल्प कर सकता है। और रिलायंस इंडस्ट्रीज ऑब्वियसली अपने 200 डे मूविंग एवरेज के पास है। 2300 से लेके 2330 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। क्या ये सस्टेन होता है और बाउंस आता है? वैसे ये तीसरी बार हो चुका है कि मार्केट ने बाउंस कर लिया था, अब ये चौथी बार होगा। वीक हो चुका है ये सपोर्ट। अगर ये ब्रेक होता है, बजाज फाइनेंस और रिलायंस में नजर डालिएगा अगर मार्केट में वीकनेस आनी है। इसके अलावा तीसरा अगर स्टॉक की मैं बात करूं तो आईसीआईसीआई बैंक, ये तीन स्टॉक्स आपको पूरे के पूरे मार्केट का डायरेक्शन पहले से बताने की कोशिश करेंगे, इनके ऊपर स्पेशल नजर डालिएगा। रिलायंस अपने सपोर्ट के पास जा रहा है, बजाज फाइनेंस अपने रेजिस्टेंस के पास है, आईसीआईसीआई बैंक का भी चार्ट मैं आपके सामने प्रेजेंट कर देता हूँ। ये आ गया आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट और ये अपने सपोर्ट के वापस से पास जाएगा 720 के पास। यहाँ से बाउंस आने के चांसेस बनते हैं और ये आपको फर्स्ट सिग्नल दे सकता है। बाकी Nifty का डिस्कशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। इंपॉर्टेंट होगा ये देखना कि क्या 17,000 का लेवल सस्टेन होता है या नहीं होता, ब्रेक होता है तो अननेसेसरी वापस से 16,800 पे भाग के मैं इस बार बाइंग करूंगा, थोड़ा सा यहाँ पे वेट एंड वॉच कर दूंगा। आज का वीडियो शॉर्ट एंड स्वीट था, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर अभी तक आप open for all free Telegram का पार्ट नहीं बने, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वरना टेलीग्राम पे जाके invest Aaj For Kal सर्च करिएगा, ओरिजिनल चैनल का पार्ट बनेगा जिसमें 2 लाख से ज़्यादा मेंबर्स जुड़ चुके हैं। कुछ भी लाइव मार्केट में अपडेट हुई तो वहाँ पे आपको मिल जाएगी। Happy learning and I will see you very soon.